चेन्नई सुपर किंग्स और गुजरात टाइटंस के बीच हो रहे मुकाबले की बात करें दोस्तों तो इस मुकाबले के अंदर गुजरात टाइटंस की शुरुआत बहुत ही ज़्यादा जोरदार रही। अगर हम बात करें तो एक खिलाड़ी जिसने आज अपना इम्पैक्ट दिखाया और वो है Sai Sudarshan. Sai Sudarshan ने जिस प्रकार की बैटिंग की उसके बाद तो हर कोई उनका दीवाना और फैन हो गया होगा। जहां सबको लग रहा था शुभमन गिल की सेंचुरी देखने को मिलेगी तो एम एस धोनी के स्टंप आउट ने शुभमन गिल को रोक दिया, लेकिन Sai Sudarshan ने छह छक्के और आठ चौके, वो भी सैंतालीस गेंदों पर बना के छियानवे रन के साथ दो सौ चार की स्ट्राइक रेट से ये दिखा दिया कि टीम के लिए वो क्या क्या कर सकते हैं। दो सौ चौदह रन बीस ओवर के अंदर गुजरात टाइटंस दूसरी ऐसी टीम बनी है जिसने बनाए हैं दो सौ के पार का आंकड़ा। और क्या दो सौ के पार का आंकड़ा चेस कर पाएगी चेन्नई की टीम, ये देखना लायक रहेगा। हालांकि धोनी अपने बॉलर से काफी ज्यादा नाखुश रहेंगे क्योंकि कोई भी ऐसा बॉलर नहीं है जिसे पीटा ना गया हो। एक के बाद एक छक्के चौके लगाए गए। बहरहाल कमेंट करके अपनी राय हमें जरूर बताएं कैसी लगी Sai Sudarshan की बैटिंग। और भी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें चैनल Khelo Khelo को।